हलो एवरिबड़ी मेरा नाम रीचा गंगवानी है और आज जो पहली बार मुझसे जुड़े हैं बहुत-बहुत शुक्रिया सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और जो मुझसे काफी टाइम से जुड़े हैं वेल्कम बैक आज मैं बात करने जा रही हूँ कुछ important चीज़ के बारे में कि एक beauty contest में क्या क्या चीज़ आपको जरूर आनी चाहिए आपके अंदर ये जरूर होनी चाहिए सबसे पहली है communication skills आपके बोलने की कला आपको लोगों के आगे बोलने की कला आनी चाहिए public speaking आपको लोगों के आगे बोलने से डर नहीं हिचक नहीं कितने साफ से कितने कम शब्दों में आप अपनी बात और उतक पहुँचा पाते हैं तो अपने communication skills के ओपर काम करना शुरू कीज़े ताकि आप खुलकर अपने दिल की बात और उतक पहुचा सके दूसरी चीज जो की जूरी आपके अंदर ढूंड़े की देखेगी वह है आपकी फिजिकल ब्यूटी फिजिकल ब्यूटी का मतलब यह नहीं आप बोरे हो या का यह सामने नाना आपकी परसनल हाईजीन आपका रुख रखाव आपकी संकिन कैसी है आपका हैर कैसा है आप कपAR को कैसे करी करते हैं आप किसी के ओपर कैसी एक अच्छा इंप्रेशन चोड़ते हैं फिजिकल अस्पेक्ट सो अपनी बड़ी लैंवेज पे काम कीज़े अप यह प्पिजिकल स्विव यह चिज दो आपके फइसरी चीज जो जूरी आपके तर देखे की वह आपका स्टेज के ऊपर आप कैसे चलते हैं are दोसतों यह जान लो कि एक फाशन वक और यह पेजिन वक दोनौ अलग चीज है फाशन वक में आपके कपडों को धिया जाता है ले कोई एक जेनरल वार्मुला नहीं है चलने का हर एक अलग तरीके से चलता है हर एक काकत काटी है कोई स्माइल करके चलता है किसी को लगता है मेरी आदी स्माइल अच्छी है किसको लगता है मेरी पूरी स्माइल अच्छी है जो भी आप पे अच्छा लगता है अपनी वाक की प ताकि कोई भी सवाल जब आप से पूछा जाए तो बड़े ही शांति से उसका अच्छे से जवाब दे सकें. पांचमी और सबसे इंपॉर्टन चीज है आपकी अंदर की सुन्दरता. आप लोगों के साथ कैसा बेहेव करते हैं? आपके अंदर कॉंपिटीटव स्पेरिट कितना है? आपके अंदर स्पोर्समेंशिप कितनी है? आप हार जीत को कैसे लेती हैं? बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जो आपकी इनर ब्यूटी में आती हैं और ये भी जूरी आपकी अंदर देखती हैं क्वेस्टन आंसर के तुरू आपके पस में इंटर्व्यू के तुरू ये सारी चीज़ें निकल के सामने आते हैं और हां इसके साथ साथ आपका टैलेंट आपका बोडी स्ट्रॉक्चर और बहुत सी चीज़ें मैटर करता है लेकिन वो पान चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर की उनके उपर अभी से काप करना शुरू कीज़ें तांकि जब आप पेजिंट के लिए तयार हो तो आपको आगे बढ़ने से कोई भी न रोख सकते मिलती हूँ अगले हपते जल्दी ही आप से तब तक अपना खयार रखेगा